नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं Parvesh Sangwan आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम हरियाणा HSSC ग्राम सचिव का 9 जनवरी 2021 की मॉर्निंग की शिफ्ट का कंप्लीट पेपर करने वाले हैं दोस्तों। और जो इसकी Answer key होगी और जो सॉल्यूशन होगा वो एकदम बिल्कुल स्ट्रिक्ट और ऑथेंटिक होंगे। तो दोस्तों, वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें। स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन के साथ। असत्य घोषणा करना हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की किस धारा में उल्लेखित है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ए, धारा एक सौ इकहत्तर। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, ये रीजनिंग से दिया गया है। एक व्यक्ति की ओर इशारा करके एक व्यक्ति ने कहा, मेरे कोई भाई या बहन नहीं है, लेकिन उस व्यक्ति का पिता मेरे पिता का पुत्र है, वह तस्वीर किसकी है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, उसकी खुद की स्वयं अपनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये हरियाणा से दिया गया था, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। हथनी कुंड बैराज हरियाणा के किस नदी पर है? तो दोस्तों, आप सभी को पता है हथनी कुंड बैराज कहाँ पर है? यमुना नगर के अंदर, तो यमुना नदी पर ही होगा, यमुना नदी पर। अगर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपका कंप्यूटर से पूछा गया था। एम एस एक्सेल में एक वर्कशीट जिसे खालिस्तान भी कहते हैं, एक सारणी है जिसमें आप आंकड़े और आंकड़ों के नाम प्रविष्ट करते हैं। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा spreadsheet, A option. Next question, Haryana सरकार ने करनाल जिले में एक बागवानी परियोजना स्थापित करने के लिए किस देश के साथ भागीदारी की है? दोस्तों, A option is right answer, Israel. Next question, Haryana की प्रत्येक पंचायत समिति द्वारा विभिन्न समितियों की नियुक्ति की जानी चाहिए और प्रत्येक समिति का पदेन सचिव कौन होता है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा आयुक्त, C option, commissioner. Next question दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है और अगर इफेक्टिव लग रही है तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर जरूर करें। और आगे की सभी शिफ्टों की अगर Answer key एकदम बिल्कुल स्ट्रिक्ट Answer key चाहते हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप की तरंगों को अभिलेखित करने वाले उपकरण का क्या नाम है? दोस्तों, बहुत इजी क्वेश्चन है और यह स्टेट के अंदर भी पूछा गया था, seismograph, B option is right answer. Next question, Haryana की प्रत्येक पंचायत समिति को विभिन्न समितियों की नियुक्ति करनी चाहिए, प्रत्येक समिति में अध्यक्ष सहित अधिकतम कितने सदस्य होने चाहिए? दोस्तों, इस क्वेश्चन के अंदर थोड़ा सा मुझे डाउट है, बट मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से डी ऑप्शन राइट आंसर होना चाहिए सिक्स। बाकी इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा आपको कमेंट में ही बता दिया जाएगा, और अगर आपको ही पता है तो आप भी कमेंट में बता सकते हैं, बट इसको थोड़ा सा डाउट पे रख लो एक बार।
क्योंकि इसमें मिनिमम तीन, काफ़ी जगह इसको चेक किया गया है, तो मिनिमम कितने सदस्य होने चाहिए, तीन, और मैक्सिमम पाँच दिखा रहे हैं। अब इसमें थोड़ा सा डाउट है कि अध्यक्ष सहित है या नहीं है, तो ऑप्शन मेरे ख्याल से डी होना चाहिए, बाकी देखते हैं, इसको बता दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मैथ से था, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है दोस्तों। दो बटे तीन, तीन बटे चार, चार बटे पाँच और पाँच बटे छः में सबसे बड़ी और सबसे छोटी भिन्न संख्याओं का अंतर पूछा गया है। तो दोस्तों इसको करने का तरीका क्या रहेगा, पहले पहले दोनों में से देखते हैं कि बड़ी कौन है, तो इनका क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए। इस प्रकार से इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, वन बाई सिक्स। पहली बड़ी संख्या और छोटी संख्या, इनके बीच का अंतर एक बटा छः होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों पंचायती राज से, देखो ग्राम सचिव से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं और काफ़ी सारे क्वेश्चन डीपली जाके पूछे हैं। बाकी वैसे जो एग्जाम था वो नॉर्मल था, इतना मुश्किल भी नहीं कह सकते, क्योंकि कुछ पोर्शन बहुत ईजी थे, कुछ पोर्शन थोड़े अच्छे। हिंदी के क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे क्वेश्चन पूछे गए थे। हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के अनुसार एक जिला परिषद की एक विशेष बैठक में कार्य होने के लिए वांछित कोरम क्या है? दोस्तों बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, कुल सदस्यों का एक तिहाई होना जरूरी है। नेक्स्ट, ये कंप्यूटर से क्वेश्चन था, इजी क्वेश्चन था। इसका डैश एक छोटा कैलेंडर जिसमें डाटा एंट्री वाले लिपिक एक तिथि प्रविष्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों डेट पिकर इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आपका पंचायती राज से था, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। और दोस्तों इसका ना एक हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, यूएस अकेडमी चरखी दादरी ऑफिशियल के नाम से, आप वहां पर ज्वाइन हो सकते हो। मैं इसके एक अच्छी सी पीडीएफ डालने वाला हूं जो 10 तारीख को आने वाले एग्जाम के अंदर बहुत यूजफुल रहने वाली है। वहां से दो क्वेश्चन आए हुए हैं दोस्तों। हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे का कौन सा अध्याय जिला परिषद में कर्तव्यों और कार्यों से संबंधित है? तो डी ऑप्शन अध्याय दोस्तों छब्बीसवां राइट आंसर है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रीजनिंग से क्वेश्चन है और मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, ये है ना हरियाणा सब इंस्पेक्टर के एग्जाम से पूछा गया है। सेम क्वेश्चन 2018 के अंदर जो सब इंस्पेक्टर का एग्जाम हुआ था उसके अंदर आया हुआ था यही क्वेश्चन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? A option is right answer, 11.5। इसमें पूछा क्या गया, जो ऊपर जो सीरीज दे रखी है ना उसके अकॉर्डिंग ये नीचे वाली सीरीज बनानी है आपको, तो इसका ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के लिए सही उत्तर छांटिए। तो दोस्तों इसका ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अध्याय जो 28वां अध्याय है वो जिला परिषद के पर्यवेक्षण से संबंधित है। दोस्तों अगर इंग्लिश में बात करें चैप्टर अट्ठाईसवां deal with supervision of Zila Parishad.
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों बहुत ईजी है, मैथ से पूछा गया है। A plus B is equal to five और three A plus two B is equal to twenty है, तो बताइए थ्री ए प्लस बी क्या होगा? तो दोस्तों C option right answer twenty five. कुछ भी नहीं करना, इसमें आप अज्यूम भी कर सकते हो कि ऐसा नंबर देखना है कि ए और बी की ऐसी वैल्यू हम अज्यूम करें कि जिनको इसमें वैल्यू पुट करें तो ट्वेंटी आए। तो दोस्तों ए की वैल्यू टेन होगी और बी की वैल्यू अगर माइनस पाँच कर दें तो इन दोनों चीज़ों को सेटिस्फाई करेगा और उसके बाद थ्री ए इसके अंदर वैल्यू पुट करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये हरियाणा से पूछा गया, बहुत ईजी क्वेश्चन है। मैंने दो दिन पहले ही अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की एक वीडियो बनाई थी, उससे बिल्कुल एग्जैक्ट सेम वही क्वेश्चन है दोस्तों। निम्नलिखित में से हरियाणा में बल्लभगढ़ शासक जो भारत के स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय रूप से शामिल थे, राजा नाहर सिंह, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भी बल्लभगढ़ की तरफ से राजा नाहर सिंह ही थे और ये पहले राजा थे जिनको चांदनी चौक पर फांसी दी गई थी अंग्रेजों के द्वारा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद। तो दोस्तों मैंने इसके ऊपर वीडियो बना रखी है, आप हमारे चैनल पर भी देख सकते हैं। ये भी बहुत ईजी क्वेश्चन है। हरियाणा पंचायती राज अधिनियम कब लागू हुआ हरियाणा में? बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो इसको एक बार लाइक और शेयर कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों। रामचरितमानस के रचयिता कौन थे? तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन, तुलसीदास। जब उन्नीस सौ छियासठ में हरियाणा का निर्माण हुआ तब बंसीलाल सरकार द्वारा कौन सी राज्य की दूसरी राजभाषा घोषित की थी? तो दोस्तों तमिल, तमिल भाषा को किया गया था। और मैं बताना चाहूँगा जब भूपेंद्र सिंह हुड्डा हमारे सीएम थे तो उन्होंने दूसरी भाषा कौन सी बताई बनाई थी? पंजाबी। पंजाबी को दूसरी राजभाषा भूपेंद्र सिंह हुड्डा के द्वारा घोषित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ईजी है, जिसने हरियाणा की थोड़ी बहुत भी तैयारी की है वो इस क्वेश्चन को कर सकता है इजीली। हरियाणा में वर्तमान समय में कुल कितनी तहसीलें हैं? 93। दोस्तों अगला क्वेश्चन मैथ से था, बहुत ईजी क्वेश्चन है। इसको अगर हम सोल्व करना चाहें तो 625 का अंडरूट क्या होता है? 25। 25 बटे ग्यारह गुणा में चौदह बटे, अब 25 का अंडरूट क्या होता है? 5 गुणा में ग्यारह बटे एक सौ छियानवे का अंडरूट चौदह। तो दोस्तों 11 से 11 कैंसिल, 14 से 14, और अगर 25 से 5 को करेंगे तो डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, 5 इज राइट आंसर. दोस्तों अगला क्वेश्चन भी बहुत ईजी है। वर्षा ऋतु का स्वागत करने के लिए हरियाणा में निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो हरियाणा में कौन सा वर, वर्षा ऋतु में कौन सा तीज का त्यौहार मनाया जाता है दोस्तों, जिसके ऊपर औरतें गीत गाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी बहुत ईजी है। भारत में पंचायती राज का शुभारंभ कहाँ हुआ था? ए, कब हुआ था? सॉरी उन्नीस सौ उनसठ को। और कब? दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। हो सकता है शाम की शिफ्ट में या दस जनवरी को ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन से जिले में, तो दोस्तों ये नागौर के राजस्थान जिले में दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को शुरुआत की गई थी।
ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है, हमारा ज्योग्राफी का है। कौन सा विश्व का सबसे बड़ा महासागर है? तो दोस्तों प्रशांत महासागर, बिल्कुल इजी। 2011 जनगणना और 2020 परिकल्पना के अनुसार हरियाणा के किस शहर में सर्वाधिक जनसंख्या है? तो दोस्तों Faridabad, D option is right answer. देखो हरियाणा जी के बहुत ईजी आई हुई थी। अगर बात करें मैथ और रीजनिंग, वो भी बहुत ईजी आए हुए थे। हाँ, हिंदी का पोर्शन थोड़ा सा मुश्किल था बिकॉज हिंदी के अंदर हम ग्रामर की उम्मीद कर रहे थे, लेकिन ग्रामर वहाँ से नहीं पूछी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हरियाणा लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष नियुक्त कौन कौन करता है? तो दोस्तों स्टेट में मुख्य कौन होता है? राज्यपाल होता है। अगर सेंटर की बात करें तो वहां पर राष्ट्रपति होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ईजी क्वेश्चन है। वाई पांच के बराबर दे रखे है, पूछ क्या रखा है? Tan y under root y cube minus y square क्या होगा? तो दोस्तों आप सभी को ये पता है, अगर y की वैल्यू पाँच है तो दस गुणा पाँच, ठीक है, अंडर रूट पाँच का क्यूब क्या होता है? एक सौ पच्चीस माइनस पाँच का स्क्वायर क्या होता है? पच्चीस, एक सौ पच्चीस में पच्चीस गए तो सौ, सौ का रूट क्या होगा? दस। तो दोस्तों दस गुणा पाँच गुणा दस क्या हो जाएगा? पाँच सौ। C option is right answer. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने 2015 में किस जगह को स्मार्ट सिटी घोषित किया था? बहुत ईजी है, गुड़गांव को। ए ऑप्शन राइट आंसर है। अगला कंप्यूटर से क्वेश्चन है, I P V six की लंबाई क्या है दोस्तों? एक सौ अट्ठाईस बीट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी बहुत ईजी है, चीनी यात्री जुएन जांग ने थानेसर की यात्रा किसके शासनकाल में की थी? तो दोस्तों हर्षवर्धन। ये मैथ का बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछा गया है। देखो आज से पहले ना हरियाणा के हर एग्जाम के अंदर अलग अलग टाइप से क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। काफ़ी बार जो हमारा प्लस वन प्लस टू का मैथ इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन दिया जाता था, लेकिन अब की बार बहुत ईजी मैथ दिया गया है। चौंतीस रुपये का पंद्रह प्रतिशत कितना होता है दोस्तों? पंद्रह बटे सौ गुणा में चौंतीस, और ये क्या हो जाएगा? पाँच सौ दस बटे सौ, और ये क्या हो जाएगा? फाइव पॉइंट वन जीरो रुपये। तो C option is right answer दोस्तों। अगला क्वेश्चन रीजनिंग से था, बहुत ईजी था दोस्तों। बात की जाए कि मैं तीन किलोमीटर दक्षिण की ओर जाता हूं, सपोज करो मैंने यहां पर तीन किलोमीटर दक्षिण की तरफ गया, ठीक है, उसके बाद क्या कहता है दाईं ओर। तो दोस्तों अब दाईं ओर किस साइड होगा? इस साइड। दाईं ओर जाने के बाद कितना? पाँच किलोमीटर जाता है, उसके बाद फिर दाईं ओर जाता है, दाईं ओर मतलब अब इसका दाईं होगा ऊपर की साइड, नॉर्थ साइड में सात किलोमीटर। लास्ट में क्या पूछ रहा है, अंत में किस दिशा में चला? तो दोस्तों नॉर्थ डायरेक्शन मीन्स उत्तर दिशा में। B option is right answer. Next question, ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन था दोस्तों। बात की जाए राज्य जीवन की अनावर्त आवश्यकताओं में अस्तित्व में आता है और अच्छे जीवन के लिए अस्तित्व में बना रहता है, यह कथन किसके द्वारा कहा गया है, किसके द्वारा कहा गया है? तो दोस्तों ये कहा गया है अरस्तु।
C option is right answer. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत इजी क्वेश्चन है। तीन के प्रथम पांच गुणांक का औसत क्या होगा? तीन के फर्स्ट फाइव मल्टीपल्स कौन से कौन से होते हैं? तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, यही होते हैं दोस्तों। और इनकी एवरेज पूछी गई, सभी को जोड़कर जितने एवरेज क्या होता है, sum of the numbers divide by number of terms. तो दोस्तों कितने, पांच है, सभी को जोड़कर पांच से भाग करेंगे तो क्या आ जाएगा, A option right answer. Math और रीजनिंग बहुत ईजी आए हुए थे दोस्तों आपकी बार, ये अच्छा क्वेश्चन था। दसाला प्रणाली नामक राजस्व एकत्रण और कृषि कर की नई प्रणाली हरियाणा में किसने शुरू की? तो दोस्तों ये राजा टोडरमल, राजा टोडरमल के द्वारा, बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन था, करंट अफेयर के चार से पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं दोस्तों। किन दो पश्चिम एशियाई देशों ने दो हज़ार बीस में इसराइल के साथ औपचारिक संबंध स्थापित किए हैं? तो ए ऑप्शन यूएई और बहरीन। यूएई और बहरीन के पहले इसराइल के साथ अच्छे संबंध नहीं थे, लेकिन दो हज़ार बीस के अंदर अच्छे संबंध हो गए हैं। एक डिस्क का वह भाग जिसमें मास्टर बूट रिकॉर्ड किया जाता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर होगा इसका boot sector A, A is right answer. अगला क्वेश्चन बहुत इजी है, बसई, बसई का नाम आती है आपको समझ जाना चाहिए, गुरुग्राम के अंदर है। ये बहुत इजी क्वेश्चन है, करंट अफेयर से। श्रीलंका की विधिक राजधानी कौन सी है? तो दोस्तों श्री जयवर्धने कोटे। निम्नलिखित में से कौन सी झील हरियाणा के उन्नीस सौ सैंतालीस में दो छोटे टीलों को जोड़ने से बनती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा, राइट आंसर दमदमा झील, सी ऑप्शन। ठीक है, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में अगर डाउट भी है तो आप कमेंट में बता सकते हैं दोस्तों। बाकी हमने अपनी तरफ से बिल्कुल एकदम सही आंसर्स आपको बताए हैं। हरियाणा की प्रत्येक ग्राम पंचायत, पांच प्रांत पंचायत समिति और जिला परिषद अगली पहली बैठक की नियमित तारीख से कब तक? तो दोस्तों आप सभी को पता है हमारे सरपंच कितने टाइम के लिए, पाँच वर्ष के लिए चुने जाते हैं। तो राइट आंसर होगा पाँच वर्ष। अगला क्वेश्चन बहुत ईजी है, दो सौ बावन को अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में निम्नलिखित तरह अभिव्यक्त किया जा सकता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जब इसके हम वो करेंगे गुणनखंड करेंगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, डी, डी ऑप्शन, दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा सात। तो D option is right answer. ये बहुत ईजी क्वेश्चन था। हरियाणा में कितने विधानसभा? नब्बे। और दोस्तों अगर बात की जाए कि हरियाणा में राज्यसभा कितने, राज्यसभा पांच और लोकसभा कितनी होती है सीटें, दस होती हैं दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला फिजिक्स से क्वेश्चन पूछा गया, क्रोमियम परमाणु से कि एक थ्री डी इलेक्ट्रॉन द्वारा महसूस की जाने वाली प्रभावी केंद्रकीय आवास की गणना जेड ट्वेंटी फोर, इसका सी ऑप्शन राइट आंसर होगा दोस्तों। हरियाणा में कुल कितने जिले, इससे इजी कोई क्वेश्चन हो ही नहीं सकता, ट्वेंटी टू। और अभी नया जिला कौन सा बना है दोस्तों? चरखी दादरी। ये रीजनिंग का क्वेश्चन था दोस्तों, तो इसके अंदर राइट आंसर होगा C option M O N P. अगला क्वेश्चन, जब गजनवियों ने भारत के उत्तर पश्चिमी पर हमला किया उस समय हरियाणा के किस वंश का शासन था? तो तोमर वंश का। अगला क्वेश्चन, प्रत्येक आयन द्वारा वहन की जाने वाली कुल विद्युत का भाग परिवहन संख्या, C option right answer, transport number. ये भी इजी क्वेश्चन है। इंदिरा गांधी सुपर थर्मल शक्ति परियोजना हरियाणा के किस जिले में है? झज्जर जिले में दोस्तों। और अगर राजीव गांधी पूछी जाए तो ये खेदड़ जिले, खेदड़ में, हिसार जिले में खेदड़ में है, ठीक है दोस्तों। और अट्ठाईस सौ मेगावाट की कहां पर है? गोरखपुर में। लोकसभा, अरे क्या बात है, इससे इजी कोई क्वेश्चन हो ही नहीं सकता। सत्रहवां लोकसभा स्पीकर कौन था? ओम बिरला। और अगर बात की जाए सोलहवें कौन थे तो सुमित्रा महाजन। हरियाणा का सितारा स्मारक की समाधि किसके नाम पर है? ताराचंद जी महाराज। दोस्तों देखो हरियाणा बहुत ही इजी क्वेश्चन आए हुए थे और मैं उम्मीद करता हूँ आने वाले एग्जाम भी ऐसे ही ईजी रहेंगे और आप सभी का, सभी दोस्तों का मैं कहता हूँ कि आप सभी का क्लियर हो जाए एग्जाम। सीजीएस प्रणाली में बल की इकाई, बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों, फिजिक्स से था डाइन। रानिया, रानिया विधान किस विधानसभा क्षेत्र? सिरसा। और यहाँ से विधायक कौन है? चौधरी रणजीत सिंह चौटाला, जो हमारे बिजली मंत्री हैं। हरियाणा से राज्यसभा के कितने सदस्य? देखो मैंने अभी बताया था पहले आपको कि पांच सदस्य, हो सकता है अगली शिफ्ट में लोकसभा के पूछे जाएं तो दस सदस्य होते हैं दोस्तों। ये कंप्यूटर का क्वेश्चन था, निम्नलिखित इकाई में से कौन सी आंकड़ा सबसे बड़ी मात्रा में? तो दोस्तों terabyte, A option right answer होगा। निम्नलिखित में से कौन सा राज्यपाल नहीं था? अरे क्या बात है, ओम प्रकाश चौटाला कभी राज्यपाल नहीं थे, जीडी तापसे, महावीर प्रसाद और धर्मवीर हमारे पहले राज्यपाल थे। अच्छा मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि सबसे लंबे समय तक और सबसे छोटे समय तक राज्यपाल कौन रहे? आपको कमेंट में बताना दोस्तों। ग्राम पंचायतों की संख्या वर्तमान में हरियाणा के किस जिले में सबसे कम है? सबसे कम किस जिले में दोस्तों? डी फरीदाबाद में। नेक्स्ट अगला रीजनिंग से क्वेश्चन था दोस्तों, विषम बताना था, तो बाकी सभी में आठ का गैप है लेकिन इसमें सात का गैप है, तो बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। पानीपत का दूसरा युद्ध, इससे इजी और क्या लोगे बच्चे? पंद्रह सौ छब्बीस, और पंद्रह सौ छब्बीस में पहला युद्ध हुआ था किस किस के बीच में? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, बाबर विजयी हुए थे, ठीक है ना दोस्तों। और तीसरा दूसरा युद्ध किसके बीच में हुआ था? अकबर और हेमू के बीच में, ठीक है। और तीसरे युद्ध की पानीपत की बात की जाए सत्रह सौ इकसठ में।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो सकता है आने वाले एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है, इनमें से कौन से गुरुग्राम की तहसील नहीं है? तो आप सभी को पता है पटौदी, मानेसर, फर्रुखनगर ये गुड़गांव के अंदर आते हैं, लेकिन कोसली नहीं आता दोस्तों। अगला क्वेश्चन ये फिजिक्स से पूछा गया है दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन को आप आराम से पढ़ सकते हो, मैं सोच रहा हूं कि कम समय में कंप्लीट करवाया जाए इस चीज को, तो इसका राइट आंसर होगा C 2.5। नेक्स्ट क्वेश्चन कंप्यूटर से था, बहुत ईजी क्वेश्चन था। इंटरनेट पर सर्वरों के बीच ईमेल भेजने के लिए प्रयुक्त एक प्रोटोकॉल है S M T P, simple mail transfer protocol. और ये फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं काफ़ी बार, तो यहाँ से आप चारों की फुल फॉर्म भी याद कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा हरियाणा में पंचायती राज का दूसरा स्तर है? तो दोस्तों दूसरा स्तर कौन था, कौन सा होता है इसके अंदर? पहला स्तर होता है इसके अंदर, मैं आपको बताना चाहूंगा 63 बी ऑप्शन पंचायत समिति, और पहला होता है ग्राम पंचायत। नेक्स्ट क्वेश्चन रीजनिंग से पूछा गया है दोस्तों, इसके अंदर आप देख सकते हो यहां पर 30 और 36 के बीच में कितने का डिफरेंस? 6, 6 दूनी 12, 10 और 12 के बीच में कितने का डिफरेंस? 2, 2 दूनी 4, तो इसका मतलब 5 और 6 के बीच में कितना डिफरेंस है? 1, 1 गुणा 2 2, तो D option is right answer. बहुत ईजी क्वेश्चन आए हुए थे रीजनिंग मैथ और इंग्लिश भी बहुत ईजी आई हुई है, बस थोड़ा सा हिंदी थोड़ा सा मुश्किल है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ईजी है, निम्नलिखित में से किस नदी का स्रोत शिवालिक की पहाड़ियों से नहीं है? तो दोस्तों दोहन, दोहन कहाँ से? महेंद्रगढ़ से, अरावली की ढोसी की पहाड़ियों से निकलती है। घग्गर, मारकंडा, टांगरी ये सभी ऊपर शिवालिक की पहाड़ियों से निकलती हैं। अगला क्वेश्चन मैथ से था, रीना की आयु सुनीता की दुगनी है, 3 वर्ष पूर्व है, सुनीता से 3 गुना है, तो दोस्तों इसकी रीना की अब आयु कितनी होगी? 12 वर्ष। क्वेश्चन बहुत ईजी है। और अगर बात की जाए, मैं बताना चाहूँगा आपको कि आपको ये पता है भाई कि रीना की अभी आयु कितनी है? दोगुनी है, ठीक है ना, टू रेशो वन। अब बात की जाए 3 साल पहले, तो हमने मान लिया अब टू एक्स और वन एक्स है, तो two x minus three x minus three, तीन साल पहले कितना रेशियो उनका? तीन रेशियो एक, इसको सोल्व करोगे एक्स की वैल्यू आएगी 6। तो यहाँ पर पूछा किसका गया? रीना, रीना की, तो रीना की वर्तमान आयु कितनी है? टू एक्स, तो अभी कितनी हो जाएगी? टू इंटू सिक्स ट्वेल्व वर्ष। और अगर बात की जाए सुनीता की पूछ ले तो कितनी आ जाएगी? 6 साल। दोस्तों बहुत ईजी क्वेश्चन है। शिवाजी के मंत्रिमंडल के अष्ट प्रधानों में वित्त मंत्री कौन थे? तो दोस्तों अमात्य, ठीक है। और अगर प्रधानमंत्री पूछ लिया जाए तो प्रधानमंत्री कौन थे शिवाजी के? पेशवा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन रीजनिंग का क्वेश्चन था दोस्तों, कोडिंग डिकोडिंग का, रिमोट का दे रखा है ये, तो बताइए P I I P N I I C C का क्या होगा? तो दोस्तों इसमें बहुत ईजी क्वेश्चन था, इसमें दो तीन मेथड है, वन टू थ्री फोर फाइव करके इसका कोड लिख लेंगे, राइट आंसर क्या होगा? डी ऑप्शन पिकनिक। और एक चीज और भी नोट कर सकते हो यहाँ से डायरेक्ट, देखो आर का आर और ई का ई दे रखा है, तो यहाँ पर पी का पी आ जाएगा और पी का पी और सी का सी, इसका मतलब पी और सी लास्ट में किस में है, सिर्फ इसी ऑप्शन के अंदर है, बाकी और चेक करने की जरूरत नहीं है। एक विधेय धन विधेयक है या नहीं, यह निर्णय करने का अंतिम अधिकार निम्नलिखित में से किसके पास है? तो दोस्तों मोस्टली स्टूडेंट्स ने राष्ट्रपति लगाया, लेकिन ये लोकसभा के स्पीकर के पास होता है। अगला क्वेश्चन, हरियाणा में H V P N L का मीन्स क्या होता है? तो ये हरियाणा विद्युत प्रसारण नगर निगम, सॉरी हरियाणा विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड होता है। खालिस्तान में कांग्रेस के लाहौर में हुए अधिवेशन में पूर्ण स्वराज को अपना लक्ष्य बनाया उन्नीस सौ उनतीस के अंदर, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पर अगले हो सकता है अगली शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि पूर्ण स्वराज का अपना लक्ष्य किस अधिवेशन में, तो लाहौर अधिवेशन के अंदर बनाया गया था, ठीक है। और अगर बात की जाए लाहौर अधिवेशन किस नदी के किनारे, तो ये रावी नदी के किनारे पर हुआ था, ठीक है ना। अध्यक्षता किसने की थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है दोस्तों। अगर बात की जाए पहला स्वतंत्रता दिवस सांकेतिक रूप से कब मनाया गया था, तो 26 जनवरी 1930 को, ठीक है ना। अभी करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इल्तुतमिश किस वंश के राजा थे? गुलाम वंश, स्लेव डायनेस्टी, बहुत इजी। 1940 में भारत की संविधान सभा के अंतरिम सभापति कौन बने? सच्चिदानंद सिन्हा। और पहले राष्ट्रपति कौन थे हमारे? राजेंद्र प्रसाद। लोकसभा स्पीकर कौन थे हमारे पहले? जीवी मावलंकर, ठीक है ना। स्वतंत्रता व्यक्ति के अभिव्यक्त व्यक्तित्व में बाह्य अवरोध के बिना अभिव्यक्ति करने की आज़ादी, यह किसके द्वारा कहा गया है दोस्तों? अच्छा क्वेश्चन है, professor G D H Cole के द्वारा। हरियाणा राज्य प्रतिवर्ष 23 सितंबर को शहीदी दिवस, ये क्वेश्चन मैंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो हरियाणा का योगदान था उसके अंदर मैं बता चुका हूँ अच्छे से बिल्कुल। 23 सितंबर को राव तुलाराम जी का जी की मृत्यु हुई थी और उसी लिए उसको शहीदी दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। और राव तुलाराम कहाँ से बिलोंग करते हैं? रेवाड़ी से, ठीक है। और इसीलिए रेवाड़ी को वीर भूमि भी कहा जाता है। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हारने के बाद राव तुलाराम जी कहाँ गए थे? अफगानिस्तान में गए थे। ये सारी बातें मैंने अपनी वीडियो अपलोड कर रखी है, अच्छे से डीपली बता रखा है उसके अंदर।
Next question math से था दोस्तों, बहुत ईजी क्वेश्चन है, आप यहाँ से देख सकते हो इसका राइट आंसर क्या होगा। अब एक चीज़ देखिए, इसको अगर हम सोल्व करेंगे ना तो डी ऑप्शन राइट आंसर होगा zero point zero one four four. Next question English बहुत ईजी आई थी दोस्तों। The notice read A option accommodation, ठीक है, on first come first serve basis. अगला ये भी इजी क्वेश्चन है, I hope you will not turn, ये ईडियम फ्रेज है यहाँ पर, माई रिक्वेस्ट। तो दोस्तों क्या कह रहा है कि मैं उम्मीद करता हूं कि will not turn my request, की भी मैं जो रिक्वेस्ट करूंगा आप उसको मना नहीं करोगे, डिनाई नहीं करोगे। तो टर्न डाउन का क्या मतलब होता है, डिनाई करना। तो will not मतलब डिनाई नहीं करोगे, मना नहीं करोगे, तो सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट will go on, ये इसमें पूछ रहा है कि कौन सा, क्या मतलब, तो इसका C option excursion, E X C U R S I O N. Next question, because of the heavy rain the match was called off, called off रद्द कर, कॉल्ड ऑफ होता है रद्द करना। Next question, it was time that you started working, तो दोस्तों इसका नो एरर हो जाएगी, इसमें एरर पूछ रखा है कि कौन सा गलत है कौन सा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सी रोड रफ शोड ओवर, दोस्तों इसमें जो हमारा जो ये है ना ब्लैक ब्लैक जो है इसका मीनिंग पूछ रखा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा D, showed lack of consideration of feeling and wishes, मतलब किसी की उसकी कदर ना करना। अब बात की जाए हिंदी, ये पोर्शन थोड़ा सा मुश्किल था दोस्तों, क्योंकि हम उम्मीद कर रहे थे ग्रामर के कि भी हिंदी में व्याकरण आएगा, लेकिन यहाँ से व्याकरण नहीं पूछा गया है, इसमें थोड़ा सा B A B S C level का पूछा गया है यहाँ पर। मर्दुअन व्यंजन, तो सी ऑप्शन टै। माधुर्य गुण को किसने उक्ति वचित्र कहा है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें थोड़ा सा डाउट है ए और डी में से, मैं अपनी तरफ से वामन बता रहा हूं, हो सकता है इसका डी भी हो, बट इसका एक बार जो HSSC की Answer key आएगी उसी में थोड़ा क्लियर हो पाएगा। गुलेरिजी द्वारा संपादित पत्र समालोचक, डी ऑप्शन। प्रगतिवाद किसकी करती है, तो दोस्तों डी ऑप्शन राइट आंसर होगा शिवदान सिंह चौहान। साकेत की भाषा में निम्नलिखित का अत्यंत शिष्ट और प्रौढ़ रूप मिलता है, खड़ी बोली, ए ऑप्शन राइट आंसर। किसे आधुनिक हिंदी साहित्य के निर्माता माना जाता है, तो दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, भारतेंदु हरिश्चंद्र।
पंत को उनकी किस कृति का भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? चिदम्बरा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पथ गति पेखल मो राधा तकनुक भाव प्राण भय पीड़ित राहुल कुमुंद निधि सादा उपयुक्त पंक्ति में किस कवि की है? तो दोस्तों ये राइट आंसर होगा Vidyapati. D option is right answer. तो दोस्तों इसके अंदर हमने सभी हमारा जो ग्राम सचिव का 9 जनवरी को सुबह का मॉर्निंग के शिफ्ट के जितने भी क्वेश्चंस थे सभी क्वेश्चंस को डिस्कस किया। मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चंस को हमने सोल्व भी किया है। तो अगर वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और एक लाइक और एक शेयर ज़रूर करें। और आगे वाले शिफ्टों का भी अगर ऐसे ही सॉल्यूशन और एकदम स्ट्रिक्ट Answer key चाहते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।